नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 44 इयर्स प्लस 5 मंथ की हो चुकी है। इस हाथ को देखें तो बहुत अच्छा हाथ है, अच्छी साइनें है, पर संघर्ष भी इनका, इनके हाथ पर दिख रहा है। अब इनका जीवन किस तरह से क्या होगा वो सारे वन बाय वन एनालिसिस करूंगा, उसमें इनको समझ में आ जाएगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां थोड़ी सी भी ऊपर हो तो ऐसे लोग समय पर जो निर्णय लेना होता है वो नहीं ले पाते और उसके बाद पछतावा होता है कि मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। हाँ, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, पर खाली दो उंगलियां थोड़ी सी ऊपर है बस। ये स्क्वेरिश पाम है तो व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाता है। जब चंद्र पर्वत पर थोड़ा सा भी कट लगे तो ऐसे लोग बातें कर बहुत ज़्यादा करते हैं। ये तो एक्सपीरियंस मैं भी कर चुका हूँ। जब अंगूठा टिल्ट हो यानी मुड़, मुड़ता हो पीछे की तरफ, तो ऐसे लोग चुटकी बजाकर मित्र बनाते हैं और अच्छा खासा समय मित्रों में भी जाता है। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति अच्छी खासी जिद होती है। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ तत्वों के साथ अपनी बात रख पाते, प्लस मांसल भी है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति होता है। जब ये उंगली बैंड होती है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना अच्छी खासी पाई जाती है। सूर्य की उंगली काफ़ी बड़ी है, ये व्यक्ति को हिम्मती स्वभाव देती है और जेब में पचास हजार हो, पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो आसानी से लेता है और जीवन का आनंद लेने वाला व्यक्ति हो, कैसा भी समय चलता हो। ये उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी वस्तुओं में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब चलते हैं इनके इंक लगे हुए पाम पर। बुध पर्वत पर खड़ी लाइन, ये व्यक्ति को बुढ़ापे में भी इनकम देती है और बुध पर्वत व्यवस्थित है तो व्यक्ति में सुंदरता भी अच्छी पाई जाती है, वाणी अच्छी होती है, बिजनेस सेंस भी अच्छा पाया जाता है। इनके पास काफ़ी अच्छी साइन है, पर उसके पहले एक त्रिकोण देख लेते हैं। ये ट्रायंगल का मतलब है कहीं ना कहीं व्यक्ति के मन की इच्छाएं लगभग सारी पूरी करवाता है। अब इनकी साइनों की ओर चलते हैं। एक यहाँ पर उत्तम साइन है इनके हाथ में, ये देखिए, यहाँ से ये लाइन निकली और ये चली।
इतनी बढ़िया साइन है। इसके पहले जो एनालिसिस किया था उसी में भी इतनी बड़ी साइन थी, इसी लेवल की, थोड़ी सी उससे छोट, इनसे छोटी होगी। तो आप सोचिए वो यव साइन जब निकलेगी उस व्यक्ति की, तब कितना प्रोग्रेस करेगा व्यक्ति। तो ये एक साइन ये है, एक छोटी सी यहाँ पर भी है। इसका मैं क्रेडिट दूंगा इनको, ये इन्होंने ढूंढ के निकाली, इनको भी शौक है। एक और साइन है इनके हाथ में, यहाँ पर ही, इस जगह पर, ये देखिए, ये दो साइनों के, तो वो तो बहुत छोटी है जो इन्होंने ढूंढी वो, ये दो साइनों के बदौलत इनके जीवन में ना इनकी अभी धन रेखा दमदार है, दुनिया भर की rahu रेखा काट रही है, फिर भी ये साइनों के बदौलत ये कहीं ना कहीं पैसे के मामले में सुखी इंसान होंगे। और इनके जीवन में कब से बहुत ज़्यादा अच्छी धन रेखा बन रही है, कितने साल तक बन रही है, वो सारा पता चलेगा, और कब कब rahu रेखा इनको काट रही है। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है, आलस क्या होता पता ही नहीं होता। प्लस जुपिटर की ओर जाने वाली रेखा व्यक्ति को चार बेनिफिट देती है, ससुराल पैसे वाला, शादी के पहले आ, या तो ससुराल पैसे वाला मिलता है या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। चौथा लाभ, जो भी कार्य करते हैं बड़े स्तर का करते हैं, पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ। तो कई लोगों को चारों लाभ मिलते हैं, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक, और कंटिन्यू फेट लाइनें चल रही है। मैं इसके बारे में जब धन रेखा पर आऊँगा तो विस्तार से बताऊंगा। जुपिटर माउंट में कोई कमी नहीं है, व्यवस्थित जुपिटर माउंट है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये लाइनें जब होती है इस तरह की लाइन है तो खराब समय भी आए तो व्यक्ति टिका रहता है। दोस्तों को भी बताएगा तो वो लोग आगे पास ऑन नहीं करते, वो बोलेंगे आप झूठ बोल रहे हो, यानी भरोसा नहीं करता। तो नाम खराब होने से बचाती है ये लाइन और कंटिन्यू प्रोग्रेस देती है वो अलग। एक ट्रायंगल बन रहा है, ये व्यक्ति को पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ कराता है, और न भी मिला वो लाभ तो भी ऐसे लोग आम लोगों से ज़्यादा संपन्न होते हैं। हाँ, जिस व्यक्ति के हाथ में जुपिटर माउंट पे ट्रायंगल हो, आपका दस साल पुराना काम अटका हुआ है, ऐसे लोगों को ले जाइए, चुटकी बजाकर आपका सरकारी काम होगा, चुटकी बजाकर। ये पावर तो ये ट्रायंगल देता है। एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, चार लाइन, पांच लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। सेवाभावी और धार्मिकता, ये सारी वस्तुएं देती है। अंदरूनी मंगल मुझे इतना दमदार नहीं लग रहा है, इस फोटोग्राफ के हिसाब से कमज़ोर लग रहा है, तो शारीरिक ऊर्जा उतनी उत्तम नहीं होगी क्योंकि सिलवट पड़ी हुई है इसमें। पर ये जिस तरह के स्पीडी आदमी है तो कहीं ना कहीं मंगल पर एक छोटा या बड़ा स्टार जरूर होगा जो इस फोटोग्राफ में कहीं पर आया नहीं है, क्योंकि इनकी स्पीड मैं देख चुका हूँ। और इस तरह के मंगल वाला अगर व्यक्ति है, स्टार होता है तो ही वो स्पीड में काम करता है। बाहरी मंगल भी उत्तम है, जब किसी से मिलेंगे, एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करेगा। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। आप अपने लेवल पर एक और चीज़ चेक करना, मुझे ऐसा लग रहा है एक छोटी सी साइन आपके पास है, ये साइन में इतनी ताकत है जो इसको भी पीछे करती है। ये इतनी साइन में भी ये इतनी पावरफुल है, ये जमीन जायदाद का बेनिफिट दिलाती है। आप चेक कर लेना, जमीन जायदाद से बेनिफिट है तो ये हंड्रेड परसेंट ये भी साइन है आपके हाथ में। और ये बहुत रेयर में होती है लोगों के हाथ में, बहुत रेयर। और ये जो लाइन है व्यक्ति को कोर्ट और पुलिस स्टेशन के दर्शन करवाती है। ये डबल माइंड लाइन है, मैं माइंड लाइन पर आऊँगा तब बताऊँगा। चंद्र पर्वत इतना अच्छा नहीं है, मध्यम टाइप का है, तो इसके बारे में जिक्र करना रॉन्ग है। मध्यम गुण धर्म मिलते हैं। एक बुध रेखा भी काफ़ी उत्तम है इनके हाथ में, ये भी बड़ा साम्राज्य क्रिएट करने में मदद करती है। पर केवल palmistry में कहा जाता है ना, एक लाइन पूरा फल नहीं देती या एक साइन पूरा फल नहीं देती, पर फल दिए बिना रहती भी नहीं। दोनों वस्तुएं साथ साथ में चलती है। शुक्र पर्वत अच्छा है, अच्छा कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, लग्जरियस लाइफ का शौक और उसे पूरा भी करते हैं।
ये fork बन रहा है, ये व्यक्ति को यात्राएं भी करवाता है। और एक और वस्तु चेक कर लेना, मैं दूसरे फोटो में भी देखने की कोशिश करूंगा। अगर ये इस तरह की साइन बनती होगी जिसे केतु की फिश साइन कहा जाता है, हाँ ये पैसा नहीं देती, केवल यूट्यूब पर पैसा देती है। ये साइन पैसा नहीं देती, ये शरीर में एनर्जी देती है। अगर मंगल ये कमज़ोर भी हो तो ये साइन होगी तो ये ताकत देती है। बहुत फास्ट काम करते हैं, एनर्जेटिक होते हैं ऐसे लोग। और एक दूसरी बेनिफिट ये मिलती है कि इनके संतान विदेश में पढ़ने या कमाने जाते हैं और फिर बुढ़ापे में विदेश में आना जाना होता है। तो ये केवल आप यहाँ चेक कर लेना, मुझे केवल इस जगह पर थोड़ा सा डाउट है कि जॉइंट हो रही है कि नहीं। ये लाइन यहाँ तक तो कंप्लीट आ रही है, ये आगे इस तरह से चल रही है कि नहीं वो चेक कर लेना। बाकी तो ये घुमाव बढ़िया है। मैं इनके एनर्जी का कारण ही ढूंढ रहा था। 99% तो ये होगी, क्योंकि जिस तरह के एनर्जेटिक है, मैं एनर्जी और इनका कम्युनिकेशन फील कर चुका हूँ। अब इनकी हृदय रेखा कितनी उत्तम हृदय रेखा है। इस तरह की हृदय रेखा वाला व्यक्ति जुपिटर से चालू होता है तो भरोसे लायक इंसान होता है। किसी को सौ रुपये भी बाकी होंगे तो देकर आएंगे। हाँ, थोड़ी सी एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रहती है, इसके अलावा कोई माइनस पॉइंट नहीं होता। और ये किसी का बुरा करते ही नहीं, इतने अच्छे स्वभाव के लोग होते हैं। और जहाँ जहाँ ये डबल heart line चलती है, झंझटों भरा जीवन देती है। सुबह से लेके शाम तक आपाधापी लगी रहती है। और ये माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है लाइन। और ये फ्लर्ट लाइन है, व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन भी काफ़ी उत्तम है, पूरी देखिए जुपिटर से निकलती है, अति महत्वाकांक्षी व्यक्ति बनाती है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करते हैं। और कितनी सुंदर माइंड लाइन चल रही है, एकदम तलवार कट, बहुत शार्प माइंड के होंगे ये व्यक्ति। यहाँ से निकली, सीधी चली और ये fork बना। तो ऐसे लोग कम्युनिकेशन में भी बादशाह होते हैं। पहले के ज़माने में लिखा पढ़ी में एक्सपर्ट होते थे, पर आज सोशल मीडिया और बहुत सारे कम्युनिकेशन के साधन आ गए, तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं कम्युनिकेशन में। और ये पीरियड जब आएगा तो और ज़्यादा विकास इनके जीवन में होगा। लगभग 52 की एज के आसपास से ये एक्टिव होगी, ये और ज़्यादा ग्रोथ देगी। और यहाँ पर देखिए fork बन रहा है, तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं। अब इनकी rahu rekha के लिए इनका एक और हाथ का फोटोग्राफ है, उस पर चलते हैं, क्योंकि उसमें स्पष्टता ज़्यादा है, छोटी-छोटी बारीक चीज़ें भी दिख रही है। देखिए, पहले तो आपकी ये, ये इस साइन को आप चेक करना, ये हो रही, और जिस तरह के आप व्यक्ति लग रहे हो ये होगी ज़रूर। केतु की फिश साइन यूट्यूब पर बहुत पैसा देती है। ले एक वीडियो बना लो केतु का, लाखों में व्यू जाते हैं, लाखों में, पर रियल जीवन में नहीं देती, केवल एनर्जी देती है और आपके संतानों को विदेश सेटल करवाती है। अब यहाँ पर एज 27 में इस रेखा ने इनके जीवन में सहनाई बजाई, यानी शादी हुई। उसके बाद 33 में एक rahu rekha आई, और उसके बीच में भी देखिए छोटी-छोटी तो है ही है। फिर मैं अभी सारी बड़ी रेखाओं के बारे में चर्चा करूंगा, बीच-बीच में ऑलवेज इनकी छोटी रेखाएं है, ये समझ के ही चलिए। 43 के बाद ये 40 में आई rahu rekha, फिर ये 43, ये 44 जो वर्तमान में चल रही है, और उसके बाद अगर देखें तो अप टू 50 तक ये rahu rekha है। और इन बीच में भी देखिए ये सारी छोटी-छोटी दिख रही होगी आपको, ये कोई ना कोई प्रॉब्लम जीवन में लाती ही है। अब सोचिए, उसके बाद इनके जीवन में रिलैक्स होता हुआ दिख रहा है। फिर आएगी एक छोटी सी 52 या 53 के आसपास, और यहाँ पर एक ऑफशूट है बड़ा, तो कोई ना कोई बड़े कार्य इनके जीवन में होगा। और ये line नीचे जाती होगी तो नियर एंड डियरर की डेथ भी होगी उसी पीरियड में। उसके बाद एक 57 में rahu rekha आएगी और ये ऊपर, और ये छोटी-छोटी तो है ही है, इनको ये पीछा तो छोड़ती नहीं। फिर 59 में एक rahu rekha आएगी और 60 के आसपास या 62 के आसपास, 61 के आसपास एक ऑफशूट भी है, एक 65, 66 के आसपास ऑफशूट है, और एक 68 के आसपास या 69 के आसपास ऑफशूट है। और उसके बाद कोई rahu rekha नहीं है। rahu rekha यहाँ तक इनको जीवन में डिस्टर्ब करेगी। आप देख लो, साइनें होने से कोई ठीक है, पैसा घूमता है, अच्छी साइन है, पर कितनी सारी नेगेटिव फीलिंग से गुजरते होंगे और बार-बार काम में कोई ना कोई रुकावट इनको फील होती होगी। ये देख लिए, पूरी चित्र डायग्राम बन गया है।
अब इनके धन रेखा को देखें तो एक लगभग थर्टी थ्री के आसपास बड़ा कट लगा, कोई ना कोई नुकसान गया होगा। उसके बाद यहाँ पर एक कट है फोर्टी वन में, फोर्टी थ्री, फोर्टी फोर, ये दो कट लगे। उसके बाद एक कट, छोटा सा कट आएगा फोर्टी फाइव के आसपास। उसके बाद ऐसा कोई कट मुझे नज़र नहीं आ रहा, एक मामूली सा कट है फिफ्टी सेवन के आसपास, छोटा सा है, कोई बड़ी बात नहीं है। और यहाँ कोई ना कोई कमाई का माध्यम इनका चेंज हुआ होगा लगभग थर्टी थ्री के आसपास। अब इनकी धन रेखा को ही समझने की कोशिश करते हैं। देखिए ये धन रेखा अप टू थर्टी थ्री तक बहुत अच्छी चली, थर्टी थ्री में कट आया, उसके बाद कमज़ोर पड़ी। अब ये लाइन यहाँ से चल रही है या यहाँ से कोई नया कार्य किया होगा, और ये पूरी खराब लाइन है अप टू यहाँ तक। तो ये पीरियड थर्टी एट तक का, थर्टी टू या थर्टी थ्री के बाद से लेकर थर्टी एट तक का पीरियड अच्छा नहीं गया होगा। उसके बाद थ्रेड आना चालू हुआ, यानी कहीं ना कहीं खराब रेखा होने के बावजूद उसमें धागा है। और ये वर्तमान पीरियड देखिए, ये और थोड़ा सा ग्रोथ कम वाला है, यानी ये पीरियड लगभग 45 46 तक का पीरियड कहीं ना कहीं इतनी उत्तम रेखा नहीं है। उसके बाद ये लाइन धीरे धीरे काफ़ी अच्छी होकर यहाँ तक बढ़िया चल रही है अप टू 54 तक। उसके बाद फिर वापस थोड़ा सा विकास डिस्टर्ब करेगा। अप टू ये साल रहेंगे इनके जीवन के 54 से लेकर 59 तक, ये कम ग्रोथ देगा और उसके बाद फिर वापस ग्रोथ चालू होगी इनके जीवन में। और ये बीच बीच में ये लाइनें तो ग्रोथ देगी, ये स्टार्ट होगी 56 से, तो ये और कमाई का साधन क्रिएट करी। हो सकता है इनके संतान वो केतु के कारण विदेश चले जाए और ये रेखा कमाई दे। तो इस तरह से इनका समय चलेगा। यहाँ पर इनको ग्रोथ आते हुए दिखेगी, यानी स्पीड में काम चलते दिखेगा। बाकी राहु रेखा अपना काम करती रहेगी, ये टर्नओवर बढ़ा देगी 54 तक। उसके बाद यहाँ पर वापस थोड़ा सा टर्नओवर कम होगा और फिर वापस बढ़ेगा। ये इस तरह से इनकी लाइफ चलेगी। इनका एक और फोटोग्राफ है, उस पर भी गौर करते हैं। सेम स्थिति इसमें भी दिख रही है, ये देखिए।
यहाँ तक। इसके बाद अच्छा धागा बन रहा है और यहाँ पर थोड़ी सी कमजोरी आ रही है अप टू यहाँ तक, फिर वापस उत्तम तरीके से जा रही है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।